नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
यूएन ने कैलेंडर वर्ष 2021 के लिए भारत के जीडीपी ग्रोथ के अनुमान को दिया बढ़ा, सात दशमलव पाँच प्रतिशत रखा जीडीपी ग्रोथ। वाहन उद्योग पर भी दूसरी लहर का असर, बिक्री 10 प्रतिशत घटी।
संयुक्त राष्ट्र यूएनए ने कैलेंडर वर्ष 2021 के लिए भारत जीडीपी ग्रोथ के अनुमान को बढ़ा दिया है। यूएनए ने साल 2021 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की ग्रोथ का अनुमान बढ़ाकर सात दशमलव पाँच फीसदी कर दिया है।
यूएन ने इसमें जनवरी के अपने अनुमान से शून्य दशमलव दो फीसदी की बढ़ोतरी की है, लेकिन साथ में यूएन ने ये भी कहा कि इस साल के लिए भारत का दृष्टिकोण बेहद नाजुक है। World economic situation and prospects report में कहा गया कि कई देशों में बढ़ते कोविड 19 संक्रमण और अपर्याप्त टीकाकरण के चलते वैश्विक अर्थव्यवस्था की रिकवरी पर असर पड़ा है। यूएन ने साल 2022 में भारत की जीडीपी ग्रोथ का पूर्वानुमान दस दशमलव एक फीसदी बताया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत कोरोना महामारी की अधिक भयावह दूसरी लहर से विशेष रूप से प्रभावित है, जिसने देश के बड़े हिस्से में सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रणाली को लाचार बना दिया है। Bureau report, BCN news.
कोविड 19 की दूसरी लहर का असर अप्रैल में वाहन उद्योग पर भी पड़ा और इस साल मार्च की तुलना में बिक्री दस दशमलव अठारह प्रतिशत घटकर बारह लाख सत्तर हजार चार सौ अट्ठावन इकाई रह गई।
वाहन निर्माता कंपनियों के संगठन सियाम के आज जारी आंकड़ों के अनुसार सभी श्रेणी के वाहनों की बिक्री में गिरावट देखी गई है। यात्री वाहनों की बिक्री दस दशमलव सात फीसदी कम होकर दो लाख इकसठ हजार छह सौ तैंतीस इकाई रह गई। इसमें कारों की बिक्री दस दशमलव छह प्रतिशत घटकर एक लाख इकतालीस हजार एक सौ चौरानवे पर, उपयोगी वाहनों की ग्यारह दशमलव शून्य दो प्रतिशत घटकर एक लाख आठ हजार आठ सौ इकहत्तर पर और वैन की शून्य दशमलव इकतीस प्रतिशत घटकर ग्यारह हजार पाँच सौ अड़सठ पर आ गई। पिछले साल राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के कारण देश में मात्र तेईस तिपहिया वाहन बिके थे, जबकि अन्य श्रेणियों में बिक्री का आंकड़ा शून्य रहा था। इसलिए सियाम ने अप्रैल 2021 के आंकड़ों की तुलना इस साल मार्च के आंकड़ों से की है। Bureau report, BCN news.
विदेशों में दोनों कीमती धातुओं में गिरावट के बीच आज घरेलू स्तर पर सोना लगभग स्थिर रहा, जबकि चांदी चार सौ रुपये प्रति किलोग्राम से अधिक लुढ़क गई।
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना हाजिर तीन डॉलर फिसल कर एक हजार आठ सौ चौंतीस।
दशमलव बीस डॉलर प्रति औंस पर आ गया। जिनका अमेरिकी सोना वायदा भी एक दशमलव पचास डॉलर की गिरावट के साथ एक हजार आठ सौ चौंतीस दशमलव सात डॉलर प्रति औंस पर आ गया। चांदी हाजिर शून्य दशमलव एक सौ उनसत्तर डॉलर टूटकर सत्ताईस दशमलव तिरालीस डॉलर प्रति औंस के भाव बिकी। घरेलू स्तर पर एमसीएक्स वायदा बाजार में सोना सत्रह रुपए यानी शून्य दशमलव शून्य चार प्रतिशत की मजबूती के साथ सैतालीस हजार छह सौ पचास रुपए प्रति दस ग्राम पर और सोना मिनी सोलह रुपए सुधर कर सैतालीस हजार छह सौ इक्यासी रुपए प्रति दस ग्राम पर रहा। सोने के विपरीत चांदी चार सौ अठारह रुपए यानी शून्य दशमलव अट्ठावन प्रतिशत गिरकर इकहत्तर हजार पाँच सौ ग्यारह रुपए प्रति किलोग्राम रह गई। चांदी मिनी भी तीन सौ चौरात्तर रुपए टूटकर इकहत्तर हजार पाँच सौ साठ रुपए प्रति किलोग्राम के भाव बोली गई। Bureau report, BCN news.
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल में तेजी और घरेलू शेयर बाजार में गिरावट से अंतर बैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया बुधवार को आठ पैसे कमजोर हुआ और कारोबार की समाप्ति पर एक डॉलर तिहत्तर दशमलव बयालीस रुपए का बिका।
लगातार चार दिन की मजबूती के बाद भारतीय मुद्रा कमजोर हुई है। इन चार दिनों में यह सत्तावन पैसे चढ़ी थी। पिछले कारोबारी दिवस पर मंगलवार को यह एक पैसा मजबूत होकर तिहत्तर दशमलव चौंतीस रुपए प्रति डॉलर पर रही थी। रुपए में शुरू में काफी दबाव रहा है। यह सत्रह पैसे की गिरावट के साथ तिहत्तर दशमलव इक्यावन रुपए प्रति डॉलर पर खुला। हालांकि इसके बाद इसकी गिरावट कम होती गई। बीच कारोबार में तिहत्तर दशमलव उनचालीस रुपए प्रति डॉलर तक मजबूत होने के बाद रुपया अंत में आठ पैसे फिसल कर तिहत्तर दशमलव बयालीस रुपए प्रति डॉलर पर बंद हुआ। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में लंदन का ब्रेंट क्रूड वायदा आज एक प्रतिशत चढ़ा है, जिससे रुपए पर दबाव रहा है। साथ ही घरेलू शेयर बाजार में एक प्रतिशत की गिरावट ने भी भारतीय मुद्रा पर दबाव बढ़ाया है। दुनिया की अन्य प्रमुख मुद्राओं के बास्केट में डॉलर सूचकांक में रही नरमी के कारण रुपए की गिरावट सीमित रही। Bureau report, BCN news.
Google की mobile payment service Google Pay के अमेरिकी यूजर अब भारत और सिंगापुर पैसे भेज सकेंगे। कंपनी ने रेमिटेंस फैसिलिटी के लिए मनी ट्रांसफर फर्म वॉइस और वेस्टर्न यूनियन के साथ समझौता किया है।
इन कंपनियों के फीचर गूगल पे ऐप पर इंटीग्रेट किए जाएंगे। उपभोक्ता विदेश में पैसे भेजने के लिए वॉइस और वेस्टर्न यूनियन के बीच से विकल्प चुन सकेंगे। गूगल मनी ट्रांसफर में कमीशन लेगी। अन्य टेक दिग्गजों की तरह गूगल तेजी से फाइनेंस की दुनिया में पैर पसारी है। हालांकि गूगल के अधिकारियों का कहना है कि वे बैंक या मनी ट्रांसफर कंपनी नहीं बनने जा रहे हैं, बस इस इकोसिस्टम के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
यूएन ने कैलेंडर वर्ष 2021 के लिए भारत के जीडीपी ग्रोथ के अनुमान को दिया बढ़ा, सात दशमलव पाँच प्रतिशत रखा जीडीपी ग्रोथ। वाहन उद्योग पर भी दूसरी लहर का असर, बिक्री 10 प्रतिशत घटी।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।